दोस्तो अब जो कॉमिक्स हैं पढ़ेंगा उसका नाम मोत उड़ा यह होरर कॉमिक्स है और यह सेकंड पाट है इसका पहला पाट है रत पिपासु तो उसका पढ़ लेना नहीं तो स्टोरी आपको समझ में नहीं आएगी वह कॉमिक्स आपको मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में हो कॉमिक्स का फॉल्टर होगा उसके अंदर मिल जाएगी तो अपर ने सेकंड पाट को यह उपर पहले पाट की स्टोरी है तो उसका पढ़ लेना नहीं तो स्टोरी आपको समझ में नहीं आएगी यह रुद्राक्स की माला उसी के उसके साथ कोई अनोनी हुए यह कड़ा उस माखन लखन के गाल पर भी चिलने के ऐसा निशन लगाए था और उसके बाद वह भी रहसमें डंग से गाइब हो गया था वह भूत चिल थी साइद हो कि यहां मुझे लगातर आत्मा का अभास हो रहा है क्या आत्मा किसी को इस प्रकार से गाइब कर सकती है करांती तुम आत आत्मा करती हो तुम बताओ क्या ऐसा संभव है आत्मा क्या है यदि आप फिड़की दर्वाजों पर लगे काले सिसो में अपना आक्सी देखेंगे तो वह जैसी अपनी इमेज आपको दिखेंगी वहीं वास्ता में आत्मा गारूप है तो ऐसी आत्मा किसी को गाइब नही रूपता है आत्मा को पकड़ने के लिए जाल बिचा रहा हूं अरे नहीं है वेसा मत रहो अगली आत्रा पड़ापर कर लेना ऐसी कोशिस अनधा यात्रा आगे निकल जाएगी ठीक है लेकिन मैं साबित कर दुआ कि आत्मा किसी को भी गाइब कर सकती है आत्मा किसी को कर दिया है क्या मतलब वन जब मैं पैदावा था तो मेरा उपर का होट बीच से गाइब था और मेरे दाथ भी बहुत से होट के कटे वह इससे दिखाई पड़ते थे ओपर रिशन के बाद ही मेरे होट पुरी तरह से ठीक नहीं हो पाया जिसकी वज़े से मेरा चेहरा माना की पूपसूर्ट नहीं दिखा लेकिन यह दितम मन की सुन्दता को मानती हो तो उसे तुम कभी भी परक सकती हो उसे मैं खरा उतरूँगा देखो जैकब हम एक टीम वर्गा पर बस इससे जज़ा मेरा तुम मैं कोई इंटरेस्ट नहीं ह पर मैं आओं मैं उफ तुम मेरे दिल का अलजान को गुसे में है और भुंगरु के गुसे का जब तुसे बुरा खर दे रहा है पर बुरा मत दिल के मामलों में जबरदस्ती निचलती जंगल में भी जबरदस्ती निचलती फैको जाल फैको पांच फस गए चोकड़ी देव संद्रिक्सित प्राणियों में नियाते इनका शिकार अवेदनी है जंगल में एक मख्य भी नहीं मार सकते खरगोश चोरने पड़े यात्रा कैम में वापस जाओ वो जाते जाते खरगोश ने पंजे मार कर गाहिल कर दिया मैं समझ गया चोर कोन है क्या इतने लोगों की बी सकते हैं वो एक नहीं पांच है मुझे मालव है किसे किस कैम में ठेर आया गया है फिलाल सभी यातरी कैम पे हैं उन्हें सुबह यातरा शुरोते ही पकड़ूंगा कितने चानलों चोरी हुए हम पांचों की बेटे गायव है पोरेस्ट टेंजर ने उन पांचों को चोरी के चानलों के सीथ पकड़ दिया तो मैं शिकार के लिए मना किया तो चोरी के डाल चोरी की बेटे दोगे दोगे देवी को हमें माप कर दिजे सेर गलती होगी बेटे वापस लोटा नहीं भोगी अरे क्या हुआ यह निशान कब लगे कल रात खरगोसे ने पंजे मार दिये थे कल रात तुम लोग यहीं रुपा हम अभी लोटते हैं जल्दी चलो पर वह क्या उन लोगों के पास पहुंचें तो जिनकी बेड़े चोरी हुए फिर बताता हूँ मोत उड़ा के थे इसको भी वैसे निशान लगे वह रैसमें डंग से गाइब हो गया मुझे सक है कि मोत उड़ा हुनी लोगों को लग राजिन के पास देवी को बेड़ देने में के लिए कोई पस हुनी है मैं देखने ही आय था कि बेड़े चोरी होने के बाद इस कैम के य आपके ओपर भी मोत उड़ा लग चुगा होगा इसलिए यह पांचो गाइब है उन्हें डूम ना होगा यह दिस्ट वोज यह पर्स है यह चीजे उन्हीं की तो नहीं पर्स में उन्हीं में इसे का ड्राइव राशेस है इसका मतलब बेड़े चोरी होते ही उन्हें मोत यह दि आपकी बात में दम है तो इसका मतलब हम सब भी खत्रे में क्योंकि हमारे पास भी बेटे जानवर नहीं है यह आत्रम में भी कई मुसाफिरों के पास बेटे नहीं है साब साब वह पांचो बेड़ चोर रहा है इसमें डंग से गाएव होगे क्या बक्ते हो ऐसा तो ह भी को ना ही था कि करनल तांत्रिक समसान चंदर डूढें यह मिल रहा ना अपने कैंप में और ना कैंप से बार कहीं पर वह आत्मा के चकर में होगा पर कहां जा सकता है वो जंगल में गावते कि जब किसी की मुत आते तो अधिला निकलता है मुझे आत्मा का वा आपास हो आत्माई कैम्प के आसपास मंट रही थी आत्माई भी एपनी गंद छोटे मैं उस गंद का पिछा कर रहा हूं मैं आत्माई को पकड़ूँगा अपनी बात साबित करूँगा कि वो किसे को गायव कर सकती है ची ची ओ उफ दूस्ट निशाचर गाल पर जलन हो रही है समगादर ने पंजा मारा है ओ ये निशान मोत उड़ा का निशान मगर मुझे क्यों लगा है ये निशान मेरा कुछ नहीं बिकाट पाएगा ये आत्मा जड़े हैं ये दिमुद पर किसी आत्मा ने अमला किया तो ये वो सीदे इस आत्मा जड़े में समा जाएगी तांतिक समसान संसे अभी पाला नहीं पड़ा उसका तेरा पाला भी हमसे इससे पहले कभी नहीं पढ़ा हमसे जिसका पाला पढ़ा दो बार जिंदगी से उसका कभी पाला नहीं पढ़ता हमें आत्मा जर्मे कैद करने वाला हमें देकर फुट जड़ हो गया आकर हमें आत्मा जर्मे कैद हाँ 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 ओम ही कली, ये देख तरे गाल पर मोत उड़ा लगा है, इसका मतलब जानता है मोत, जिसको लगता है ये मनुस निशान उसी मोत, ये तु देवी के लिए बेट लाया होता तो बच जाता है, हाँ हाँ, ओम ही फट स्वा, हम देते हैं मोत, हम है, हम ही है मोत उड़े, स्क्रिच, आह, नहीं, वो भी आत्माई सक्ति चाली है, सैतान है, गबराय तांतिक पलटा, मगर पिछे पलटे, उसी टांगे बुदी तैसे काफी, गररर, चप चप गररर, हुनके एक बंद भी जमीन पर ना गिनने पाई, अन्नता देवी की को बेट, आयो गए हो जाएगी, गबराय नहीं, तेरी खोपड़ी भी टूटी नहीं, कुछ संखी जिंदी ओर तेरे पास कड़ करत, चला मार साथ नहीं, या, बचाओ, चले आओ, तुम भी पिछे चले आओ, तुमें भी मिलेगा देवी का पर साथ, गररर, गररर, या ता तो चोकड़ी देवी को मंदिर म मैं कई दिनों में पहुंचती थी, मगर मोत उड़े या पहुंचे, यह तुम मुझे कानले आयो, मुझे छोड़ दो, मुझे जाने दो, देवी को तेरी बेट दे ते थे, फिर जाने देंगे, कडाक, आ, मगर तुझे नहीं, तेरी आत्मा को, हा, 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 चोकड़ी दे समसान्चंद के शरीर पर तूट पड़े थे कि नहीं और कि मिस्ट्री टीम को मिल गए थे तांत्रिक समसान्चंद के निसान यह रतन जड़ित अंगुठी समसान्चंद की रही ही उंगली में थी क्या उसे पर लगा हुआ मोतुड़ा आखिर क्या रहा है से मोतुड़ा का और आफिर मोतुड़ा का सिखार कहां गायब हो जाता है किसे किंद पर इस हदिद्यों में लगता है मोतुड़ा बचा वह आथिका बचा इसी और आ रहा है ट्रेन उसके रास्ते सहट जाओ करांदी तो उसी रास्ते में थी गवराओं नहीं मैं इसे पकड़ सकता हूं पराण गजी उसे ना पकड़ता तो यह तुम्हें टेट अकर मारकर निकल जाता है हाँ उसाती के बच्चे को सिर्फ यहीं रोक सकता था जड़ ओफ प्रेंग अपने बच्चे के कान परोदित होकर आकरमन कर रही है प्रेंग ओफ गवराओं ने इसका बाप भी आजाए तो भी चिंता नहीं साहे तरे लिए पल कोई रिकॉर्ड बनाने में मेरी मदद करें अभी तक आथी को सुन से पकड़कर बिठाने का रिकॉर्ड मेरे नाम है यहाँ जान पर बनी है और इसे रिकॉर्ड बनाने की सूज रही है अथनी और इसका बचा लोट गए और तमारे काण संकर डल गया अनता अथनी हम पर आकर्मन करती और किसी ना किसी को जुरूर मार डालती अब मैं आगे क्या करना चाहिए क्योंकि नर बक्सी तेंदो की मौत के बाद भी लोग गाएब हो रहे हैं मेरे विचार में यहाँ करांती कुछ कर सकी है च यह किअ क्या कर सकते हूं मैं घर न ले उसे बता करांती ने अपना काम शुरू किया में प्लेंचीट पर आत्मा को बुलाने का प्रयास करते हूं लेकिन अभी तक गाइब हुए व्यक्तियों मेंसे किसी के आत्मा का तभी आगी जब zwischen नहीं होगा कि परकट हो पर याद्रा में परकट हुए व्यक्ति कि आत्मा परकट हो ओ है संसांचन्द की आत्मा प्लेएंचिट पर आगये समसान चंद की आतमा इसका मतलब वो सचमस महारा जाच प्राओ श्यान तो श्यान तो आतमा उंकार पड़ी हूँ चले जाओ चले जाओ वरना सब मारे जाओगे मोत तुड़े बैंकर है शक्ति साली है उन्होंने मुझे बड़ी करूरता से माठ डाला वो देवी के उपा सकते हैं जंगल को खाली कर दो जाओ चले जाओ वरना कोई नहीं बचे आओ वो कोन है ऐसा क्यों कर रहे हैं मोत तुलो के बारे में बताओ कोन है उनकी देवी मोत तुलो की सेतानी सक्ति से मैं नहीं जी सकता वो मुझे लेने आगे हैं वो मेरी आत्मा को भी तरपाना चाहते हैं कोगि मने मोत लोग हो रहसे टुछा कि थी मुझे जाना हो गाजायो तुम भी चले जाओ तुम मेरे आवान परायो नई तुम नहीं जा सकते तुम मेरे नींतरन में हो कुपित आत्माव का माय जाल थाओ वो नौएक और वरक्स करांटी पर गिर रहा है किया इस बार मौत पक्की थी मगर करांटी को छो भी निपाए वरक्स कावण नुखिला तना और जल कर बसम ओने लगा तने में कैसे लगी ये सब क्या था करांटी फिर सब कुछ सांद हो गया सक्ति साली आत्मा ने मुझे जान लेवा पराद किया था क्योंकि मैंने समसाद्चंद की आत्मा को बुलाने की कोशिश की थी मोत तुला की बैंच सक्ति बैंकर थी मुझे मेरी ओम लटने बचा लिया पर नात्मा को अधिक समय तक नहीं डोख पाई अफ चलो हमें यह तो पताचरा की समसंचन जिंदा नहीं है इसका मतलब गाय बाखी दोग भी जिंदा नहीं बचेंगें क्या मतलब गर्जी ठीक कहता हो सकता है पूरी यात्रा पर मोत का संकट मंडरा रहो मगर यात्रा कई बर्षों से होती आ रही है यात्रा हर बर्ष से ठीक हार गुजर जाती है यात्री अपनी बेटे देकर से सलामत लोड़ जाते हैं इस बार मोत उड़े आतंग मचा रहे हैं को ने मोत उड़े क्यों करें ऐसा गुजर तुमने बहुत सास दिखा है मगर तुमारे कंदे पर इन निशान ये मोत उड़ खा निशाने यात्रा में वापस लो गज़ी गज़ी पर निशान लगा गज़ी तुम द्यान रखा अकैले मत होना हम देखेंगे क्या है मोत उड़े और किस तरह तुम पर करेंगे पूरी यात्रा के लिए बयानक मुशिबत के पल थे उदर देखो जंगली बैसों का विशाल जूंड इसी और दोड़ा रहा है और इनकी गति देखतो लगता कि वे थोड़ी देर में यहां पहुंचाएंगे इनकी संख्या देख कर लगता कि यहां से गुदे तो हम सब को कुचल डालेंगे यात्रा में बुरी तरह बगदर मसी बागो पेड़ों की ओठ में हो जाओ या पेड़ों पर चट जाओ वरना कुचले जाओगे बाँ बाँ वर्ख की ओठ में जाओ जल्ली करो गजी तुम हमारे साथी जहना उदर अकेले का जा रहे हो भूख धड़र ओफ गजी तुम पर मोत उड़ा लगा पेड़ की ओठ में आ जाओ जाओ जम्प गजी जम्प लेकिन कमान यू वाल्ड कमान गजी तुझे मोत पर नाख सिनने दोस्तों गजी पानी में आखर गिरा उफ गुलुफ वह जंगली बैसा कहां गया मैं कहां गया हूं और यह जगह कौन से यह वह जगह नहीं है जा हमारे कैम्प लगे थे मोत उड़ा कहां गया पहले हथनी से लड़ाए फिर करांती को पचानी कसत और मोत उड़े की टक कर मुझे ताकत इक खटा करनी होगी जो मुझे खाने से मिलिगे और शिकार सामने है वहां फोरेस्ट ओपी से शिकार करने नहीं देगा और मुझे चाहिए कच्चा मास मोत उड़े से तो में एक बाद निपट भी लोगा मगर भूख से निपटा मुस्किल है फिरन के मास इतरा क्या बलाओगा यह ले हम तुझे देते हैं पेट बने का पड़ा मुझा ले बैसा खा मगर द्यांड़े रत की एक विबुन नीचे भूमी पर ना गिरे यह दिया सा वा तो हम तुझे खा जाएंगे को नो तुम मो तुड़े चल जल्दी करो मास खाना शुरू कर क्यारो तुमने की ही किये तांतिक समसान संद के ला और भी कई नर्शन सत्याई तुम जिन्दा रहने के काबिल नहीं सडाक तो अपना समय खराब कर रहा चल्द मास खाना शुरू कर बदना हमारी बुख बड़क उठी तो हमसे जीने को मिला यह अवसर तुखो देगा देखा अब तो सियार भी आगे तेरी अडिया चबाने को मा डालूँगा तो मैं धाड़ देर मत पर अवसर मत गवा गर्जी को के जिसमें सीरन सी दोड़ गई थी यह सच मुझ सैताना मैं सैतानी आतों से नहीं जून सकता मुझे इनके दिया है उससे का अलाब उठाना चाहिए इनके एक बुंध भूमी पर गिने से बचानी होगी मुझे वनाई यह मुझे नहीं छूड़ेंगे अरे नहीं पूर्ण शच्छी हमने का था कि रखतिकी एक बुंध भूमी पर गिने चाहिए जे चोखडी देवी ठीं ठीं ग्लेस लोगा जड़ जंगली तुफान कुछ ही पलों में बुजर गया था, गजी का हैं, मैंने उसे जंगली बैसे के सिंगों से टकरा कर दूर उचलते देखा था, यहां कई पर उसका कोई निशान नहीं बचा, उसे मोतुरा निशान लगा था, उसकी विशे सुर्ख सेकनी चाही थी, हम पशु बगदर में खोगे, साज वो जंगल में निकल गए हैं, तुम लोग चल दिसे अपने पशु को डूंड़ो, और चुप और गुरुप से अलग मत होना, बैठ के पशु डूंड़ने के लिए यात्रों में अफरात तफ्री मच गी, बोखलाए यात्रों की बीड परशन होती है, अब हम क्या अगरे, हमें शिकार करने के अनुमती दी जाए, अरगीज नहीं, जंगल में शिकार परती बन दी जाए, याता जाई रखो देवी, तुमारी विश्ता को समझेगे और तुमारी इचाही पुरन करेगी, रास्ते में गाउं पड़ता है, हम कोश चमगादड़े कैम में गुशाई हैं, और हमारा अधक्त चूस रही है, इन्हें खींचर अलग करो, यह अलग नहीं हो रही है, एक आखी सारी चमगादड़े उड़ गई, यह वापस लोट रही है, ची, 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 उफ करना दिये पक्सियों के चिलाएंगा इतना शोर कैसा यह चंगली यह जिंगूर, सियार, कुट्टे, दोमड्या, गीदर, चमगादड़े और अनन निशासे प्राणी इसी प्रकाचीकते रहते हैं, फिर भी देखना चाहिए, चमगादड़ों का काता मनुस होता है, मुसी बताब क्या हुआ, चमगादड़े चली तो गई, हाँ चली गए, मगर इस गाउं से हमें खतनाक जान लियाओ, बिमारी रेविज हो सकती है, या तरफ स्वरक्षया दस्ते के डाक्टर के पास इसको जहर को मानने की दवाँ होगी, मिस्टी टीम ने रास्ते में रोक लिया, क्या हुआ, हमें चमगादड़ों ने कैम में बुच्रिप काटा है, ये निशान, क्या हुआ करनल, कुछ नहीं पो नहीं, जैकप इन्हें मेडिगल कैम में ले जाओ, येस करनल, हाँ दूसरे यात्रों को भी चेक कर दे, क्योंकि चमगादड़ों का जो सोर हमने सुनाए, वो केवल, चेर पांच चमगादड़ों का नहीं था, चमगादड़ों ने बड़े कई कैम्पों पर मला की आओगा, करनल, मैंने कई पक्षों के चिलाने का स्टे सोर सुनाए, हाँ वो चमगादड़ों का सोर था, कैम्पों के बार बारी बीड जमाऊ गई करनल गमासान विक्रर और क्रांटी सहीत पोरेश्ट ओपिसर के भी पाउं उतले जैसे जमीन खिसक गई थी ये सब मोतुड़ा के निशान है ये सब निशान एक जैसे क्यों है काटने से तो दिखेवल दातों के निशान बनने चाहिए थे आपको छुपा रहे हैं इन निशानों के मेर कोई रैस है विक्टर जैकब पता करो कि इसमें से किस-किस के पास पसुआ है किस-किस के पास नहीं जल्दी पता चल लग गया करनल जिन के पास देवी को बेट के लिए पसुआ है निशान नहीं लगे हैं और जिन के पास नहीं है उन्हें निशान लगे है मुझे भी यहीं सकता बीड में दैसे प्पहल ली थी आखिर कोई पता था क्यों नहीं क्या है यह निशान एक विशेस मीटिंग होई कुल मिलाकर सो लोग है जिनके पास देविक को बेट के लिए पसुनी है और इन मैसे बीश को मोतुड़ा लग चुका है अगर हला ना हुआ होता तो साइद इन सभी को लग गया होता यानि कि इन बीश पर मोतुड़ा का साह मंडरा रहा है अब क्या करें इन बीश को तो बचाने होगा पोनी लेकि जैकप इसके जिम्मेदार में अत्मे लेता हूँ अगर इससे पहले कि बाकी लोग मोतुड़ा निसानों का शिकार हो जाए हमें कुछ करना भी होगा हम क्या कर सकते हैं हमें उन लोगों को शिकार के अनुम्मुती देनी होगी बलकि अपने लिए भी वेट का इंजाम करना होगा नहीं मैं शिकार के अनुमुती अरगी नहीं दूँगा ये फंदे लगाकर मैं इंसान की रख्षा के लिए अपने उसूल दोड़ रहूं लेकिन ये शिकार मैं खुद करूँगा उन्हें अनुम्मुती दीतों वे सो की जगे पांक सो को मार डालेंगे जल्दी इन फंदों में छोड़े शिकार पस गए मेरी कोशिस से किसी का बला हो तो क्या बुरा है तब क्या सभी को बेट के पसूपक से मिल गए हाँ हम सब को मिल गए और मिस्टी टीम बेट मिलने के बाद अब आप लोग भी सुरक्सित हैं लेकिन क्या पॉनियो जैकब कोई इन पसूपकी जरुत नहीं होगी पॉनियो जैकब कोई पसूपकी जरुत नहीं क्योंकि होगी क्योंकि उनके पास तो पहले ही पसूपकी है मगर सर आप आपके पास तो बेट का पसूपकी जरुत भी नहीं है मैंने दूसरों की जिंदगी के लिए अपना वसुद दोड़ा है अपने लिए मैंसा नहीं कर सकता हूँ यह जंगल है और इसमें वास करने वाले पसूपकी मुझे अपनी संतानों की तरह पिरिया है मैं अपने लिए उनकी बेट नहीं दूँगा यह आतरा को आगे बढ़ा हूँ करना लोग जंगल मैं केला कहां जा रहा है साइद वो कुछ देर अकिला रहना चाहता है चाहता हूँ करांती विक्टर तुम लोग यह आता कि साथ रहो मैं उसे लेकर आता हूँ अपने आथ को देख अपीसर चोक पड़ा है मेरी कलाई पर इन इस निसानों फिये तो मोत उड़ा है और तब ओ एक एक करके सभी को लगने है मोत उड़े पर दिख साथ चीजिए आगे है पांच सो फंदे दोस्तर एक कोमिस से निस वाप्त होती है उसका लाश्ट और फाइनल पाइट है पांच सो फंदे तो कोमिस अगर आपको अच्छी लगी तो अपली चैनल को सबसार कर और मिलते हैं आखरी पार्ट में